नमस्कार, मैं Dr.Ramakant Sharma आज उपस्थित हूं बच्चों में होते हुए अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस का विषय लेकर, जिसमें tonsilitis, साथ में लैरिंजाइटिस या फिर ट्रैकियोब्रोंकाइटिस, जिसको कभी कभी लैरिंगो ट्रैकियोब्रोंकाइटिस भी बोला जाता है। बच्चे सामान्य तौर पर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस के लिए बहुत प्रोन होते हैं और बच्चा एक महीने से लेकर के जब तक वो 7-8 साल का नहीं हो जाता है तब तक उसको बार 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 जो गले में इन्फेक्शन की वजह से बार बार बुखार आता है, वो जो है उसमें tonsilitis एक बहुत अहम समस्या है। अब ये देखा जाए कि बच्चे सामान्य तौर पर इस रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के लिए प्रोन क्यों होते हैं, क्योंकि कहा जाता है कफज रोग जो हैं वो बचपन में ही ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। बचपन मतलब कफ, वयस्क का मतलब होता है पित्त और प्रौढ़ का मतलब होता है, बुजुर्ग का मतलब होता है वात। कफ, पित्त, वात। और ठीक ऐसे ही रोग भी हमारे शरीर में हमको परेशान करते हैं। बचपन में सामान्य तौर पर जो बीमारी बच्चों में ज्यादा पाई जाती है वो होती है कफ की, श्वास की। निमोनिया बार बार हो रहा है, गला बार बार खराब होने की वजह से बुखार आ रहा है बार बार, ये है कफ के रोग। कफ के रोग बचपने में ज्यादा मात्रा में होते हैं। फिर जैसे ही बच्चा बड़ा होना चालू होता है, टीनेजर होता है, तब उसको रक्त विकार होना चालू हो जाता है, त्वचा खराब हो रही है, चेहरे पर मुहासे आ रहे हैं, पिंपल्स, फेशियल एक्नेज बोला जाता है, वो आ रहे हैं। ये पित्त का विकार है। और जैसे जैसे उम्र ढलान पर आती है हमको वात के रोग, वायु का विकार आना चालू हो जाता है, जोड़ों में दर्द हो रहा है, पेट में गैस भर रही है, बहुत ज्यादा पेट फूलना चालू हो जाता है और वात रोगों में जोड़ों में दर्द मूल रूप से परेशान करना चालू कर देता है। लेकिन हम यहां बात करेंगे सिर्फ tonsilitis या फिर अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की, जिसमें बच्चे में ज्यादातर ऐसा देखा गया है कि गला बंद होकर के टॉन्सिल्स का इन्फ्लेमेशन होता है, इन्फेक्शन होता है टॉन्सिल्स पर, जिस कंडीशन को tonsilitis बोला जाता है, और इसकी वजह से बच्चे में खांसी और बुखार आना चालू हो जाता है।
ऐसी समस्या अगर बच्चे को हो रही है तो उसमें लक्षण क्या क्या आएंगे, इसके कारण क्या क्या हैं और इनका सामान्य तौर पर घरेलू उपचार क्या होगा जिससे ये समस्या अगर हो गई है तो खत्म हो जाए और अगर नहीं हुई है तो ये समस्या बच्चे को बिल्कुल भी ना हो, इसके लिए हमें किन किन बातों का ध्यान रखना होगा। मैं Dr.Ramakant Sharma, योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा विशेषज्ञ, आज इस विषय पर चर्चा करेंगे। मूल रूप से सबसे पहले हम ये देखें कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस का मूल कारण क्या है। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में सबसे पहला कारण होता है बच्चे में गिरती हुई इम्यूनिटी। बच्चा जब पैदा होता है तो उसको इन्नेट इम्यूनिटी जो मिली होती है वो तो मिली होती है, लेकिन अब उसको इम्यूनिटी को एक्वायर करना है, एक्वायर्ड इम्यूनिटी उसको धीरे धीरे करके इकट्ठी करनी है। तो इन्नेट इम्यूनिटी में कभी कभी पेरेंटल साइड से इम्यूनिटी हल्की कमजोर मिलती है, तो देखा जाता है बच्चे ऑलमोस्ट हर महीने में एक बार दो बार बीमार हो जाते हैं। और बीमारी भी क्या, कभी तो उनको टॉन्सिल्स की प्रॉब्लम हो जाएगी, कभी जुकाम हो जाएगा, कभी निमोनिया हो जाएगा, और कभी कभी अगर मान लीजिए वो बॉटल से दूध पी रहे हैं या फिर कुछ खाने पीने के लायक हो गए, बच्चा 3 महीने से जब बड़ा होता है तो वो अपने हाथ उंगलियां मुंह में डालना चालू कर देता है, तो कहीं लगाएगा इधर उधर और फिर मुंह में डालेगा, तो धीरे धीरे करके ओरल कैविटी से होते हुए इन्फेक्शन जो है वो थ्रोट तक पहुंचता है और थ्रोट इन्फेक्शन होना चालू हो जाते हैं, जिसमें बच्चे को बार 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 करके tonsilitis होना चालू होता है। और ये ओरल रूट के इन्फेक्शंस जो है ना, वो कभी कभी पेट तक पहुंचते हैं, गैस्ट्रिक अपसेट्स कराना चालू कर देते हैं, एब्डोमिनल अपसेट्स कराना चालू कर देते हैं, जिसमें कभी कभी तो ये जो अपर जीआईटी की प्रॉब्लम्स जो होती हैं उसमें वॉमिटिंग आना चालू हो जाती है। बच्चा दूध पिएगा पलट देगा, कुछ भी खाएगा पलट देगा, पेट में मरोड़ होगी, पूरी रात रोएगा। और कभी कभी ऐसा होता है कि बच्चे को लूज मोशन लगना चालू हो गए हैं, आंतों में कुछ भी उसके डाल रहे हैं आप, वो पूरा का पूरा कभी ग्रीन मोशन हो रहा है, कभी येलो कलर का मोशन हो रहा है, लूज स्टूल्स बच्चा दिन में 3, 4, 5 बार पास करना चालू करता है। ऐसे समय में बच्चे का ध्यान किस तरीके से रखा जाना चाहिए, बच्चे को अगर बार बार करके ये समस्या आ रही है तो बच्चे का पालन पोषण किस तरीके से किया जाना चाहिए, ये है आपको सबसे पहले ये ध्यान रखना है कि बच्चे का internal as well as external hygiene maintain किया जाए।
बच्चे दिन भर में जो भी कुछ दूध पी रहे हैं, जो भी कुछ खा रहे हैं, तो वो कपड़े खराब करते रहते हैं। तो दिन में कम से कम 2 से 3 बार बच्चों को कपड़ों को बदलना जरूरी है। अगर बच्चे गीले कपड़े पहने रहेंगे, कुछ गंदे कपड़े पहने रहेंगे, तो फिर वहां पर ज्यादा से ज्यादा इन्फेक्शन के चांसेस होते हैं। तो बच्चे के कपड़े दिन में 2 से 3 बार जरूर बदले जाएं और कपड़े बदलते समय ये विशेष ध्यान रखें कि मौसम के अनुसार उसको कपड़े पहनाए जाएं। अगर सर्दियां हैं तो कुछ कपड़े ऐसे पहनाए जाएं जो स्किन फिट हों और कॉटन के हों, नीचे पहना दिए, उसके ऊपर से कुछ ऐसे कपड़े पहना दिए जिनको आसानी से बदला जा सकता है। तो ऊपर ऊपर के कपड़े आप दिन में 2-3 बार बदल सकते हैं और जो नीचे के कपड़े हैं, अंदर के जो कपड़े हैं, वो एक कपड़ा रह सकता है ऊपर के कपड़े। अगर बच्चे ने यूरिन कर लिया है तो फिर जो लोअर गारमेंट्स बच्चे के होते हैं वो तो पूरे ही बदले जाएंगे, ठीक है। तो इसका विशेष ध्यान रखा जाए। दूसरा, बच्चे को दूध पिलाना ये एक तरीके से एक पूरी पूरी सिस्टमेटिक प्रणाली है। एक तो जैसे जब तक बच्चा बाहर का कुछ खाना पीना चालू नहीं कर रहा है या बाहर बॉटल से या आप चम्मच कटोरी से या चम्मच गिलास में दूध को करके चम्मच से नहीं पिला रहे हैं बच्चे को, तब तक जैसे ब्रेस्ट फीड करता है जब तक बच्चा, उस समय तक मां को ये विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए कि ब्रेस्ट फीड कराते समय बच्चे की पोजीशनिंग कुछ इस तरीके की होनी चाहिए कि बच्चे को लिटा करके बिल्कुल ब्रेस्ट फीड नहीं कराना है। बिल्कुल लिटा करके अगर फीड कराएंगे तो बच्चा इस तरीके से दूध पिएगा, दूध मुंह से होते हुए उसके कान तक जाना चालू हो जाएगा और कहीं ना कहीं अगर गले में थोड़ा बहुत भी दूध रुका तो वो फिर ओरल कैविटी की प्रॉब्लम्स या थ्रोट की प्रॉब्लम्स या धीरे धीरे करके दूध अगर थोड़ा बहुत भी, क्योंकि नाक, कान और गले का पूरा कनेक्शन है, अगर थोड़ा सा भी ये कुछ होता है तो बच्चे का फिर कान बहना चालू हो जाता है, कान में दर्द होना चालू हो जाता है। ये बहुत बड़ी समस्या है। इस समस्या से अगर आपको बचना है तो बच्चे को हमेशा दूध बिठा करके ही पिलाया जाए। आप महिला बैठे, माँ हमेशा बैठ करके दूध पिलाए और बच्चे की पोजिशनिंग भी कुछ इस तरीके की होनी चाहिए कि बच्चे का जो मुंह है और गला जो है वो मुंह ऊपर और गला नीचे, ताकि दूध आराम से नीचे जाता जाए। अगर बैठ करके भी पिला रहे हैं बच्चे को ऐसे लिटा रखा है तो भी प्रॉब्लम है। बच्चे को इस तरीके से करके, ताकि अगर मुंह यहां है और गला नीचे होते हुए आमाशय तक दूध आराम से नीचे की तरफ चला जाएगा तो दिक्कत नहीं आएगी। एक चीज विशेष जो ध्यान रखी जाती है वो है कि बच्चे को अगर आप दूध पिला रहे हैं तो बच्चे को दूध पिलाने के बाद, चाहे वो ब्रेस्ट फीड करा रहे हैं या फिर आप बॉटल से पिला रहे हैं या चम्मच कटोरी से पिला रहे हैं, बच्चा जब दूध पी ले उसके बाद बच्चे को सीने से लगा करके उसके पीठ पर अच्छे तरीके से बर्पिंग करनी चाहिए।
इस तरीके से आप हाथ को ऊपर से नीचे की तरफ अच्छे तरीके से पीठ पर उसके फेरेंगे। इससे क्या होगा, बच्चे का दूध जो है वो धीरे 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 करके नीचे की तरफ जाना चालू होगा और जैसे जैसे दूध नीचे की तरफ जाएगा बच्चा डकार लेना चालू कर देगा। तो एक दो बार बच्चे को डकार अगर आ जाए तो जो भी बच्चे का दूध आहार नाल में रहता है, आहार नाल से जैसे ही आमाशय में चला जाएगा, क्योंकि डकार आएगी इसका मतलब आमाशय से गैस ऊपर की तरफ आ रही है, आमाशय से गैस ऊपर की तरफ आ रही है, इसका मतलब ऊपर भरा हुआ दूध आमाशय में आसानी से चला गया है। फिर बच्चे को उल्टी होने के चांस बहुत कम रहेंगे। जो लोग ऐसा नहीं करते हैं, बच्चे को दूध पिला के लिटा देते हैं, थोड़ी देर के बाद बच्चा उल्टी कर देता है, क्योंकि दूध जो है वो कुछ तो आहार नाल में ही भरा हुआ था और आहार नाल में ही भरा हुआ दूध थोड़ा बहुत भी रहेगा, वो आपका दूध ऊपर की तरफ से निकलना चालू होगा और गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स अगर एक बार जनरेट हो गया तो वो आमाशय में भरे हुए सारे के सारे कंटेंट्स को निकाल के बाहर फेंकेगा। इसका विशेष ध्यान रखा जाए। इसके बाद बच्चा अगर बॉटल से दूध पी रहा है तो वैसे तो कोशिश की जानी चाहिए कि बॉटल से दूध बच्चे को ना पिलाया जाए, लेकिन फिर भी अगर बाय चांस बच्चा बॉटल से ही दूध पीता है तो फिर बॉटल का प्रॉपर हाइजीन मेंटेनेंस मां की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। मां की जिम्मेदारी इसलिए बोल रहा हूं, जिम्मेदारी तो पिताजी की भी होनी चाहिए, जिम्मेदारी तो परिवारीजनों की भी होनी चाहिए, लेकिन मां ही बच्चे का प्रॉपर तरीके से पूरा ख्याल रख पाती है, तभी बच्चा बड़ा हो पाता है। तो निश्चित ही सबसे ज्यादा ख्याल रखने में जिनका नाम आता है वो मां ही है, तो मां की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा होती भी है। हालांकि ये कहावत भी है कि मां की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, लेकिन बाद में चल के मां को ही पूरे तरीके से एक तरीके से ज्यादा ध्यान नहीं रखा जाता, तो वो एक अलग बातें हैं। लेकिन यहाँ इस बात का विशेष ध्यान रखा जाए कि बॉटल और रबर दोनों ही बहुत प्रॉपर तरीके से वॉश हों और बिल्कुल अच्छे तरीके से, क्योंकि दूध अगर रबर में थोड़ा सा भी भरा रह गया, या बहुत सारे लोग ये गलतियां करते हैं कि दूध बॉटल से बच्चे ने पिया, आधी बॉटल रखा हुआ है, बॉटल रख दी, अब उस बॉटल की रबर पर मक्खियां बैठ रही हैं और थोड़ी देर के बाद वही बॉटल फिर से मुंह से लगा दी। ये तो ब्लंडर मिस्टेक है, ऐसा तो कतई नहीं किया जाना चाहिए। अगर बच्चे ने बॉटल से दूध पिया है और आधा दूध बचा दिया है तो आप साथ ही साथ बॉटल में से दूध को निकाल करके कांच के ग्लास में या एसएस के ग्लास में दूध को स्टोर करके रखिए और उसके साथ में फिर जब बॉटल में से दूध को निकाल करके बाहर रख कर दिया है तो बॉटल को साफ करके तुरंत की तुरंत बॉटल में दूध भरा रखकर अगर आपने छोड़ दिया है तो फिर बॉटल को पानी के साथ उबाल कर ही बॉटल साफ की जाए, नहीं तो फिर बॉटल को साफ करने का कोई मतलब नहीं है।
अगर ऐसी बॉटल से दूध पिला रहे हैं तो बच्चे को बार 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 करके tonsilitis होगा ही, ऑप्शन ही नहीं है नहीं हो। ठीक है, तो इस चीज का विशेष ध्यान रखा जाए। अब बारी आती है, अगर ऐसा ना करें तो ज्यादा अच्छा है। बॉटल्स जो बोनी की बॉटल्स आती हैं आजकल अच्छी अच्छी क्वालिटी की, जैसे कहा जाता है फूड ग्रेड प्लास्टिक। अब फूड ग्रेड प्लास्टिक जो है, किसी भी चीज को अगर गर्म करके प्लास्टिक में रखा जाएगा तो चाहे जितनी भी फूड ग्रेड प्लास्टिक ले लीजिए आप, वो नुकसान ही करेगी। इसलिए कोशिश की जाए कि स्टील की बॉटल्स आती हैं, स्टील की बॉटल्स में बड़ी वैसी वाली रबर आती है, वो बॉटल कोशिश करें रखें बच्चे को अगर बॉटल से दूध पिलाना है तो, नहीं तो कोशिश करी जाए बच्चे को आदत डालें चम्मच कटोरी से दूध पिलाने की, चम्मच से दूध पिलाएं, क्योंकि उसमें थोड़ी ज्यादा मेहनत लगती है। इसलिए लोग प्रेफर करते हैं कि बॉटल दे दो, बच्चा अपने आप पीता रहेगा। तो ये जो तरीका है, ये तरीका कभी कभी नुकसानदायक हो जाता है। अगर ऐसा है तो आप बॉटल का प्रॉपर केयर करेंगे अगर, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, कोई बहुत नुकसान नहीं होता है। ठीक है, इसके बाद बारी आती है बच्चे को जब भी दूध पिलाया जाए, दूध पिलाने के बाद बच्चे को बर्पिंग करा दिया आपने, उसके बाद कोशिश करिए कि गला जो है वो थोड़ी देर के बाद बच्चे को 1 चम्मच 2 चम्मच आप पानी जरूर पिला दें, क्योंकि गले में अगर दूध थोड़ा बहुत भी रहेगा उसके बाद फिर गले के इन्फेक्शंस के चांसेस ज्यादा से ज्यादा होते ही हैं। तो बच्चे को फ्रिक्वेंटली थोड़ा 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 करके पानी जरूर पिलाते रहें, क्योंकि दूध तो बच्चे को हम 4 से 5 बार पिलाते हैं, और 4 से 5 बार दूध पिलाने के बाद अगर बच्चे को पानी नहीं पिलाया जाएगा तो गले में बहुत सारे म्यूकोसल फोल्ड्स होते हैं, दूध उसमें थोड़ा बहुत रुका रहेगा, और दूध अगर कहीं रुकेगा तो वहां पर ज्यादा से ज्यादा चांस होगा वो वेजिटेशन होगा, वहां पर ये पैथोजेनिक एक्टिविटी जो है वो बहुत जल्दी ग्रो करना चालू करेगी, पैथोजेनिक ऑर्गेनिज्म जल्दी से जल्दी वहां पर फ्लरिश होना चालू होंगे और सेकेंडरी डिसऑर्डर्स कराना चालू करेंगे। प्राइमरी इन्वेजन्स की बाद सेकेंडरी डिसऑर्डर्स आना चालू हो जाएंगे, चाहे वो pharyngitis हो जाए, चाहे वो लैरिंजाइटिस हो जाए, चाहे वो tonsilitis हो जाए, चाहे वो लैरिंगो ट्रैकियो ब्रोंकाइटिस हो जाए, और चाहे वो फिर बाद में चल के निमोनिया हो जाए। ये सारी समस्याएं तब होंगी जब पहले हमने ध्यान नहीं रख पाया है। जब भी बच्चे को दूध पिलाएं, दूध पिलाने के तुरंत बाद अगर चाहें तो एक दो चम्मच आप पानी पिला सकते हो। अगर बच्चा नहीं पी रहा है तो थोड़ी देर के बाद आप उसको जरूर पानी पिलाएं। और सिपर अगर आप चाहें, जैसे पानी आप चम्मच से नहीं पिलाना चाह रहे हैं तो दूध की बोतल से आपने दूध पिलाया है, उसी तरीके से पानी का भी सिपर आता है। दूध की बोतल से दूध पिलाया, तुरंत दूध हटाने के बाद पानी का सिपर लगा के एक घूंट बच्चे ने पानी पी लिया, पूरे के पूरे गले से पानी जाता हुआ दूध की पूरी की पूरी सफाई करते हुए ट्रैक्ट को पूरा साफ कर देगा। केवल पानी वो चीज है जिसके बाद आपको मुंह की सफाई करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पानी मुंह की सफाई करने का ही काम करता है। इसके अलावा अगर आप कुछ भी खा पी रहे हैं, शहद पानी, शरबत, पुदीना का पानी, छाछ, दूध, दही, सूप, जूस, खाना, फल, सलाद, सब्जी, कुछ भी खा रहे हैं, उसके बाद आपको अपने ट्रैक्ट को पूरे को साफ करने की जरूरत है। और इसके लिए आप पहले तो मुंह में पानी भर के कुल्ला कर देंगे और एक घूंट पानी आप नीचे की तरफ पहुंचा देंगे, ताकि आपका पूरा का पूरा ये जो आहार नाल है ये पूरा साफ हो जाए। एसोफेजियल जो रिंग है ये पूरी की पूरी एसोफेजियल अपरेटस जो है ये पूरा का पूरा साफ हो जाए। इसके लिए आपको जरूरी है कि हर चीज को खाने के बाद आप एक घूंट से गरारे कर लें और एक घूंट पानी पी करके उसको पूरा साफ कर लें। बच्चे के लिए भी बहुत जरूरी है, तो ये चीज बड़ों के लिए भी बहुत जरूरी है, ठीक है, ये हो जाए। इसके बाद बारी आती है tonsilitis की, कि अगर बच्चे बार बार करके किसी भी चीज को छू करके हाथ, उंगलियां मुंह में डाल रहे हैं, तो फिर आपको ये कोशिश करनी चाहिए कि बच्चे बार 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 करके अगर हाथ को मुंह में डाल रहे हैं तो फिर या तो उनकी ये हैबिट थोड़ी सी शुरुआत से ही छुटाने की कोशिश करें, बचपन से ही छुटाने की कोशिश करें कि वो डायरेक्ट बार बार उंगलियां, हाथ, अंगूठे मुंह में ना डालें। बहुत सारे बच्चों की आदत होती है अंगूठा चूसने की, उंगली चूसने की, तो धीरे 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 करके ये आदतें छुटाने की कोशिश करें और साथ में कोशिश करें बार बार करके बच्चे के हाथ और मुंह को धुलवाते रहें। मुंह को धुलवाने के लिए क्या करना पड़ेगा, बच्चे को पानी पिलाया, पानी पिला करके बच्चा, अब ऐसा तो है नहीं कि 3 महीने के बच्चे को आप पानी पिलाओ उसको कहो गरारे कर ले, तो वो तो करेगा नहीं। फिर वो क्या करेगा, वो ज्यादा से ज्यादा ये कर सकता है कि पानी आप उसको पिला दो, वो नीचे ले जाएगा। लेकिन हाथ हम लगातार बच्चे के धुलाएं और बच्चा जहां भी रह रहा है, जो बच्चे के आसपास ऑब्जेक्ट्स हैं वो प्रॉपरली सैनिटाइज्ड होने चाहिए। जो भी बच्चा जिन चीजों से खेल रहा है वो चीजें बिल्कुल प्रॉपरली सैनिटाइज्ड होनी चाहिए, ताकि अगर बच्चा हाथ उनमें लगा रहा है और फिर हाथ अंदर लगा रहा है मुंह में, तो फिर वो कहीं ना कहीं डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में उसके में कोई इन्फेक्शन ना हो। इससे बचने के लिए बच्चे को अनवांटेड जगह पर न ले जाया जाए। अगर कहीं ले जा रहे हैं तो फिर ये ध्यान रखा जाए कि बच्चा किसी भी इधर उधर की चीजों को बिना छुए, या फिर अगर छू रहा है तो उसके हाथ बार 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 करके धुलवाए जाएं। और ये जो कहा जाता है, अभी कोरोना में ये चीज समझ में आई सबको कि बार बार हाथ धोएं। क्यों धोएं? क्योंकि आप यहाँ हाथ लगा रहे हैं, आपने यहाँ हाथ लगाए हैं, आपने यहाँ हाथ लगाए हैं, कहीं भी हाथ लगाए हैं और उन्हीं हाथों से आप आंख छू रहे हो, नाक छू रहे हो, मुंह छू रहे हो, तो निश्चित ही इन्फेक्शन स्प्रेड होने के चांसेस ज्यादा से ज्यादा होते हैं।
इसलिए आपको बच्चे के आसपास पूरी सफाई करके रखने की जरूरत है। अगर बच्चा बार बार बीमार पड़ रहा है तो आपकी ये और ज्यादा जिम्मेदारी बन जाती है कि आप बच्चे के आसपास की सारी चीजों की प्रॉपर सफाई करके रखेंगे। ठीक है, ये हो जाए। इसके बाद अब आती है बच्चे की internal hygiene maintenance. External hygiene में तो हमने कपड़े बच्चे के बदल दिए, हाथ पैर धो दिए, गीले कपड़े से बच्चे को एक दो बार पोंछ दिया अच्छे तरीके से, एक्सटर्नल जो सरफेसेस हैं बच्चे के, हाथ जो खुले हुए हैं वो पोंछ दिए, मुंह पोंछ दिया, तलवे पोंछ दिए अच्छे तरीके से। अब इंटरनल हाइजीन मेंटेनेंस में बच्चा यूरिन दिन में कम से कम 4 से 5 बार प्रॉपरली खुल के करे, इसका ध्यान रखना है। और यूरिन कब करेगा? जब अच्छी मात्रा में पानी पिएगा। अगर बच्चा दूध अच्छी मात्रा में पी रहा है तो दूध पिलाया जाए और साथ में पानी का भी उपयोग बच्चे को ज्यादा से ज्यादा करवाया जाए, ताकि अच्छी मात्रा में बच्चा यूरिनेट करता रहे। बच्चे को अगर अच्छी मात्रा में यूरिन होता रहेगा तो इन्फेक्शन के चांसेस बहुत कम रहेंगे। और अगर बच्चे में यूरिन इन्फेक्शन नहीं होगा, अपर जीआईटी इन्फेक्शन नहीं होगा, लोअर जीआईटी इन्फेक्शन में जिसमें आपका लूज मोशन वगैरह आते हैं वो नहीं होंगे, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस नहीं होंगे, अगर ब्रोंकाइटिस नहीं होगी, निमोनिया नहीं होगा। बचपन में बच्चा जितना कम बीमार पड़ेगा, ये मान लीजिए कि बच्चा धीरे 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 करके स्वतः ही उसकी इम्यूनिटी बहुत अच्छे तरीके से, एक्वायर्ड इम्यूनिटी जो है वो बहुत अच्छी होगी, तो ही बचपन में बीमारियों से बच पाएगा वो। और कहा तो ये भी जाता है कि अगर जुकाम बच्चे को हुआ है तो उस जुकाम के होने का रीजन होता है कि आगे चल के बच्चे में जुकाम से रिलेटेड एंटीबॉडीज बन जाएंगी। तो एक बार बीमार होना चलेगा, लेकिन बच्चा बार बार ही बीमार हुए जा रहा है, तो ये फिर कहना कि भाई ये इम्यूनिटी डेवलप हो जाएगी ज्यादा बार बीमार होने से, ज्यादा बार बीमार होने से बच्चे की इम्यूनिटी डेवलप नहीं होती। एक आध बार अगर बीमार पड़ रहा है बच्चा तो ठीक है, इम्यूनिटी, एक्वायर्ड इम्यूनिटी उसी से बढ़ती है। भाई कोरोना के वैक्सीन लगाई, वैक्सीन लगाने का मतलब क्या था? कोरोना का वायरस ही इनएक्टिव फॉर्म में बॉडी में डाला गया और उस वायरस के अगेंस्ट बॉडी ने एंटीबॉडी बना के तैयार कर लिए कि अब अगर कोरोना का वायरस एक्टिव फॉर्म में बॉडी में आएगा तो उसको एंटीबॉडी मार करके खत्म कर देंगी, समस्या नहीं आएगी। तो इस तरीके से एक बीमारी एक बार आ जाए तो उस बीमारी के अगेंस्ट बॉडी में एंटीबॉडी बन जाती है, लेकिन एक ही बीमारी 36 बार आ रही है तो फिर कहां गई एंटीबॉडी? तो फिर बच्चे में बीमारी अगर आती जाएगी तो निश्चित तौर पर बच्चे का स्वास्थ्य धीरे धीरे करके खराब होता जाएगा। इससे बचाने के लिए बहुत ज्यादा आवश्यक है बच्चे के फूड पैटर्न्स पर पूरा ध्यान रखा जाए। 6 महीने के बाद जब बच्चा खाने के लायक हो जाता है, उसके बाद भी हम तो बच्चे को साल भर तक दूध पिलाएंगे, हम तो 2 साल तक दूध पिलाएंगे, ऐसा नहीं करना चाहिए। जब वो बच्चा खाने के योग्य हुआ है, उसके पाचन के तंत्र में जो चीजें पच सकती हैं, उस समय बच्चे को वो चीजें उपयोग में जरूर लानी चाहिए। तो 6 महीने तक का बच्चा दूध पर रहे तो ठीक है, लेकिन 6 महीने के बाद बच्चे को कुछ ना कुछ सॉलिड खिलाना चालू कर देना चाहिए, जिसमें वेजिटेबल खिचड़ी आ जाएगी, उबली हुई सब्जियां आ जाएंगी, उबली हुई दाल का पानी आ जाएगा, दाल खिलाना चालू कर सकते हैं, दलिया खिलाना चालू कर सकते हैं, या मोटे आटे का हलवा टाइप का पतला सा बना करके बच्चे को दे सकते हैं, सूजी का हलवा बना करके बच्चे को दे सकते हैं। ये फायदा करेगा। ये सोचना कि बच्चे को केवल दूध पर ही रखा जाएगा तो बच्चा सही तरीके से पनपेगा, ऐसा नहीं है। बच्चे का वजन ज्यादा रहना और बच्चे का स्वास्थ्य अच्छा रहना, ये दो अलग अलग बातें हैं। अगर आप बच्चे को सही समय पर सही पोषण देंगे तो बच्चे का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। बच्चे को 3 साल तक केवल दूध पिलाया जा रहा है तो बच्चा हो गोलमोल तो रहेगा, लेकिन उसका स्वास्थ्य बहुत जरूरी नहीं है पूरा सही रहे। ठीक है, तो इस चीज का विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए। अगर आप इन सारी चीजों का ध्यान रख लेते हैं तो निश्चित ही बच्चे के स्वास्थ्य में सुधार आना चालू होगा। पानी ज्यादा से ज्यादा बच्चे को थोड़ा थोड़ा करके बार बार करके पिलाया जाए। जब भी बच्चे को जुकाम सर्दी हो गया है, ऐसे समय में एक चीज का विशेष ध्यान रखा जाए। बच्चे की अगर नाक बह रही है, ऐसे समय में बच्चे की नाक में थोड़ा सा आप अणु तेल या फिर सटबिंदु तेल या फिर बादाम रोगन तेल या सरसों का तेल थोड़ा सा गुनगुना करके नाक में आधी आधी ड्रॉप के आसपास डाल करके, इसको नस से बोला जाता है, बच्चे की नाक को पूरा लुब्रिकेटेड रखने की कोशिश करें ताकि बच्चे की नाक बंद नहीं होगी। और अगर बच्चे की नाक बंद नहीं होगी तो उससे रिलेटेड बहुत सारी समस्याओं से बच्चा बच जाएगा। तो ये नाक में तेल डालना ये बहुत ही उपयोगी है। नाक में सटबिंदु या अणु तेल या फिर बादाम रोगन तेल या फिर आप चाहें तो सरसों का तेल हल्का गुनगुना करके नाक में जरूर डालें, ये बहुत इफेक्टिव है। अगर डालने से आपको भय लग रहा है तो आप उंगली से बच्चे की नाक में लगा सकते हैं, और नहीं तो ड्रॉपर में रख के आप डालिए, बहुत अच्छा रहेगा। आजकल डॉक्टर देते हैं ये नेजिबियन, नोजिनेट नेजल स्प्रेज जो आ रहे हैं, इनसे तो लाख गुना अच्छा है आप अणु तेल डालिए, सटबिंदु तेल डालिए। लेकिन जहां आवश्यकता पड़ती है, नाक बिल्कुल बंद हो गई है, ऐसे समय पर नेजिबियन या नोजिनेट नेजल स्प्रेज बहुत इफेक्टिवली काम करते हैं, तो उनका उपयोग जहां काम आवे सोई वहां क्या करे तलवार, ऐसी वाली स्थिति तो जो है ना कि जहां जिस चीज की आवश्यकता है वहां उसी चीज का उपयोग आना चाहिए, होना चाहिए, अच्छा रहेगा। ठीक है, तो ये आप उपयोग में ले सकते हैं। बच्चे को नमक का पानी पिला सकते हैं। अगर बच्चे को बार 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 करके tonsilitis, pharyngitis हो रही है तो आप बच्चे को हल्का नमक डाल करके पानी को पिला सकते हो। उससे उसके टॉन्सिल्स पर, फेरिंग्स वाले एरिया पर, लैरिंग्स वाले एरिया पर गर्म पानी, नमक के पानी से सिकाई होगी तो लैरिंजाइटिस और pharyngitis में बहुत इफेक्टिवली आराम होना चालू हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा करके दिन में 2-3 बार आप ये पानी पिला सकते हैं।
इसके साथ में बच्चे को कोई भी ठंडी चीजें ना खिलाई जाएं, कोशिश करी जाए गरम गरम दलिया, गरम गरम खिचड़ी, गरम गरम मतलब जितना बच्चा आराम से इजीली खा सकता है, बिल्कुल पतला सा रसदार टाइप का बनाइए, बच्चा इजीली खाएगा। कुछ हल्का सा उसमें खट्टा मीठा टाइप का कर सकते हैं, जैसे खिचड़ी अगर बनाई है तो आप उस खिचड़ी में एक बूंद या दो बूंद नींबू का रस मिला दीजिए, थोड़ा सा काला नमक मिला दीजिए, बिल्कुल पतला सा रहेगा। उसमें हल्का सा गाय का घी अगर मिला देंगे तो बच्चे को टेस्टी लगेगा, बच्चा इजीली खाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे बच्चे खाना इसलिए अच्छे से नहीं खा पाते क्योंकि उनको कफ की समस्या रहती ही है बचपन में, कफ की समस्या। और एक कफ होता है बोधक कफ। बोधक कफ जो है स्वाद का बोध ही नहीं होने देता, स्वाद का बोध ही नहीं होने देगा तो बच्चे को कुछ भी खिलाओ स्वाद ही नहीं आ रहा, स्वाद नहीं आएगा तो बच्चा नहीं खाएगा। एक चीज में स्वाद नहीं आएगा, फिर बच्चे को दवाइयां खिला खिला के डरा दिया जाता है। बच्चा दवाइयां खा खा के डर जाता है कि कुछ भी आप जब उसके पास ले जाओगे तो बच्चा डर जाएगा, कुछ उल्टा सीधे ही खिलाने के लिए लेके आए हैं, बच्चा नहीं खाएगा। तो आप दिन में कुछ उसको ऐसा भी खिलाइए जो उसको बहुत पसंद आए, और ऐसा अगर कुछ अच्छा सा बना करके खिलाएंगे, एक दिन में एक बार भी उसका पसंदीदा टाइप का कुछ बना के खिलाएंगे तो बच्चे को खाने का मन बना रहेगा। धीरे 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 करके वो अपने खाने पीने में जो भी आप उसको खिलाएंगे वो खाना चालू करेगा। जब अच्छे तरीके से अच्छा खाना खाएगा वो। और दूसरा एक चीज विशेष रूप से ध्यान रखी जानी चाहिए कि अगर हम बच्चे को खिलाने में जल्दी बरत रहे, जल्दी खा ले, अरे जल्दी जल्दी खा बेटा, अरे दूध जल्दी जल्दी पी लेना बेटा, तो ये जल्दी जल्दी का सिस्टम जो है ना, ये हमें दूर रखना चाहिए। बच्चे को जल्दी में कभी नहीं खिलाना चाहिए। बच्चा जैसे खा पा रहा है आराम आराम से, वो जैसे खाए उसको वैसे खिलाइए। बच्चा थोड़ा नखरैल होता है, बच्चा नखरा तो करेगा ही, बचपन में जो नखरे नहीं करते वो फिर बड़े होके तो नखरे कर नहीं सकते। अब बड़े होके किस पे नखरे दिखाएंगे, माँ बाप पे ही बच्चे नखरे दिखाते हैं। तो ये हमारा नैतिक कर्तव्य है कि बच्चे के नखरे जो हैं, बचपने में बच्चे के नखरे अच्छे भी लगते हैं, लोग सहते भी हैं, लेकिन बड़ा होकर मैं अगर अपनी माँ से नखरे करने लगूं तो उचित भी नहीं है। और माँ तो खैर माँ है, माँ तो अभी भी मेरे नखरे सहेगी ही, लेकिन मुझे शोभा नहीं देगा अब नखरे करना। तो जरूरी है बचपन में बच्चे का पूरा ध्यान रखा जाए ताकि बच्चे का स्वास्थ्य बहुत अच्छे तरीके से उभर करके आए। अगर बच्चे का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा तो निश्चित ही बच्चे की अप ग्रोइंग जो है वो बहुत अच्छे तरीके से इफेक्टिवली पूरी होगी, और वहां बच्चा अगर स्वस्थ रहेगा तो बच्चा बाकी चीज़ों में भी बहुत अच्छे तरीके से पार्टिसिपेट कर पाएगा, बाकी चीज़ों को भी बहुत अच्छे तरीके से समझते हुए आगे बढ़ पाएगा।
अगर बच्चे के स्वास्थ्य को मेंटेन कर लिया तो बच्चे की शिक्षा भी अच्छी होगी, बच्चे का संस्कार भी अच्छा होगा, सब ठीक रहेगा। अगर स्वास्थ्य ही बच्चे का बिगड़ा रहेगा तो फिर बहुत मुश्किल है। और बच्चे के स्वास्थ्य को पूरा सही करने के लिए ये सारी चीजें अगर आप अच्छे तरीके से फॉलो करते हैं तो निश्चित ही आपको बहुत अच्छा लाभ बच्चे के स्वास्थ्य में देखने को मिलेगा। अगर आपको कोई चीज समझ में नहीं आई है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख करके अपनी समस्या का समाधान पूछ सकते हैं। अगर वीडियो आपको समझ में आया है तो आप अपने मित्रों, अपने परिजनों तक, जहां छोटे बच्चे हैं उनकी माओ तक इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा पहुंचाएं, ताकि बच्चों का स्वास्थ्य अगर सुधरेगा तो निश्चित ही हमारा आगे आने वाला भविष्य सुधरा हुआ रहेगा। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए, बच्चों का पूरा ध्यान रखिए। अगर फिर भी कोई दिक्कत लगती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप अपनी समस्या का समाधान पूछ सकते हैं। नमस्कार।